बहुत बहुत स्वागत आप सभी का इस सेशन में Welcome, Welcome and a Wonderful Morning to Each One of You स्वागत है बच्चों आप सभी का Binomial Nomenclature Part 8 में तो जो बच्चे इस सीरीज को जानते हैं और जो इस सीरीज को पहले से देख रहे हैं उनको इसके बारे में सारी की सारी बाते पता हैं इस तरह से हम discuss करते हैं एक एक organism एक एक जीव के बारे में with their scientific name ताकि वो सारी की सारी information आपको याद रहे scientific names jewels of biology कहे जा सकते हैं मतलब ये एक नगीना है biology को पढ़ने में scientific name को जानना बहुत जरूरी है और इसको याद रखना कई बार थोड़ा सा मुसीबत भरा होता बच्चों के लिए मशक्कत करनी पड़ती है क्योंकि नाम थोड़े अजीब हो गरीब होते हैं क्योंकि लैटिनाइस्ट है लेकिन धियां तीजिए एक एक scientific name को बनाने के पीछे उसको उसका नाम करन करने के पीछे कुछ ना कुछ लॉजिक जरूर रहता एक नंबर बात तो लॉजिक है और दूसरी नंबर बात है कि वो यूनीक है उस नाम का कोई भी दूसरा जीव कहीं पर भी मिलेगा नेगा तो बहुत जरूरी है इस चीज़ को समझने की आवशर्था है और एक एक करके उसके बारे में जानकारी लेते हैं तो साइंटिफिक नेम दो पार्ट में लिखा जाता है जीनस और स्पीशिस जीनस और स्पीशिस को लिखने का भी तरीका है दोनों को लिखने का एक प्रॉसेस होता है उस प्रॉसेस के बारे में भी हम बात करेंगे और यहां पर जो दिख रहा है आपको तरीका वो तो सिर्फ जीनस और स्पीशिस को अलग-अलग आपको दिखाने के लिए मैं देख लिए यह अट जाता हूँ आपको दिखाई दे जाए जीनस और स्पीशिस यहां जीनस और स्पीशिस दोनों के दोनों लिखे हुए हैं लेकर यह प्रॉपर साइंटिफिक नेम लिखने का तरीका नहीं है यह तो सिर्फ आपको हाइलाइट करने के लिए आगे इस जीव के बारे में हम साइंटिफिक नेम के बारे में भी जानेंग तो स्वागत है बच्चों आप सभी का आप सब जितने बच्चे आयों है सेशन को लाइक करिए और अपने फ्रेंड्स वगरा को भी बता दीजिए कि भई वो भी आकर के सेशन देखें ऐसे अकेले-केले सेशन देखना तो ठीक बात है है ना इस सीरीज को अब आगे रखेंगे कंटिन्यू रीजन बिंग नीट 2020 के एक्जैम के मदे नजर ये सीरीज मैंने बीच में रोक लिए क्योंकि और काफी सेशन किया होशकता थी क्योंकि नीट 2020 के अस्पाइरेंट्स के लिए काम के लिए अब बारी है आप लोगों की तो चलिए शुरू कर देते हैं अपने इस सेशन लेट मी सी कौन कौन से बच्चे आ चुके है अंशिका, चंदन, विष्णू, डॉक्टर पपू, क्रेजी बॉइ, शिवम, दीप्ती, साहिल, अंशू, इसके अलावा साक्षी और भी बहुत सारे बच्चे मनीशा आ चुकी हैं क्या बात है ट्रिगर के बाद क्या बात है आप लोगों के चैट तो भई बंदी नहीं हो रहे डॉक्टर विपिन, थैंक्यू सो मच फॉदर रोजेज बच्चे चालो भई, स्टार्ट कर दिया जाए, अमित कुमार ने जॉइन कर लिया है और भी बहुत सारे बच्चे आ चुके हैं सेशन सेशन शुरू हो चुका है बच्चों और अब शुरू कर देते हैं, एक एक करके साइंटिफिक नेम और आज कुछ अनोखे जीवों के बारे में भी डिस्काशन है ऐसा अनोखा जीव, जिसके बारे में मैं आपको एक बड़ी इंपॉर्टिन बार बताऊंगा एक एनिमल में स्टेडी करने वाले साइंटिस्ट थे, जब उनको वो जीव लाकर के दिया गया, उसकी डेट बड़ी लाकर के दी गई, वो मानने को तैयारी नहीं थे कि ये कोई एक्चुल में जीव है उनको लगा कि कुछ ना कुछ शरारत करी गई है, इस जीव के बाड़ी में अलग अलग जीवों के पार्ट जोड़ दिये गए हैं तो पहली बार यही हालग थी जब उस जीव को देखा था, उस जीव पाया जाता है और उस जीव की ऐसी खासियत है कि उसको आप देखेंगे तो आपको लगेगा कि वाकई में कई अलग अलग जीवों के पार्ट उसके साथ जुड़े हुए है, तो उनके लिए भी बड़ी दिक्कत की बात थी, जिन्होंने सबसे पहली बार उसको देखा डेट बाड़ी देखी, लेकिन उनको लगे किसी ने मेरे साथ शरारत की है, किसी अनोखे तरीके स किसी तरीके से डेट बाड़ी के डिफरेंट पार्ट की सिलाई कर दी गई है, अलग-अलग और्गयानिजम के पार्ट को लेकर के उनकी स्टिचिंग कर दी गई है, और वो जी बना दिया गया, तो ऐसी भी चीजे हुई हैं दुनिया में, चलिए आगे बढ़ते हैं और इस के बारे में, वेरी गुड, आदेश, वेल डन, बहुत बड़ी डॉक्टर बने गया, ग्रेट अब्जरवेशन, आई मस्ट से, चलिए, आगे बढ़ते हैं और जानकारी करते हैं अपने पाइनोमिल नॉमनक्लेचर सीरीज में, आज पहला जीव कौन सा रखा गया है, पहला बर्ड से, जिसको रॉक पीजिन कह सकते हैं, वाइल्ड, वाइल्डरनेस में रहते हैं, वहाँ से शुरुवात हुई, टुमेस्टिकेटिट पीजिन, यानि कि इनको लोग पालते थे, अपने घरों में रखते, अचा कबूतर पुराने जमाने में बहुत तरह के कामों में जाते थे, जैसे कि कबूतर के पैर में चिठियां बांग दी जाती थी, चोटी-चोटी, और संदेश भीजे जाते थे, एक जिगे से दूसरी, तोज लीजिए कबूतर जो हैं, इतना ज्यादा ट्रेंड किये जाते थे, ठीक है ना, तो आप समझी गया होगी कि ये खेल काफी पुराना है, लेकिन, खास बात तो ये है, कि वो जो कैप्टिविटी वाले कबूतर थे, जिनको यूज किया जाता था, पाला जाता था, रखा जाता था, डोमेस्टिक बना करके रखा जाता था, उनमें से कुछ पीजियन भाग निकले, कुछ कबूतर भाग निकले, और जा करके उन्होंने दुबारा से फिर अपनी अलग ही दुनिया बसा ली जो डुमेस्टिक ना हो करके अब जंगली हो गए तो याने की बाहर से पकड़ करके लाए गए वाइल्ड से डुमेस्टिक बनाना तो सुना है आपने लेकिन domestic से wild बन गए ये pigeon के साथ हुआ है और इतना बढ़िया अब आज की date में distribution है कि ये खत्रे से बाहर है इनको खत्रा नहीं है कहीं पर दिया तो pigeon याने की Columbus लिविया यहां से करते हैं शुरुवात आज के अपने session को लेकिन ध्यान दीजिए बच्चे scientific name को लिखने का तरी अब जब Columbus लिविया को हम किसी भी book में देखेंगे आप print किया जाएगा या publish किया जाएगा तो italics form में रहेगा वो italicized किया जाता है italics याने slanting letter में लेकिन handwritten form में जैसे कि हम और आप लिखेंगे कभी तो हम लिख करके उसको separately underline करेंगे कुछ इस तरी से कॉलमबा अलग लिविया एक और बड़ी important बात कॉलमबा का c capital होगा लेकिन लिविया का l small होगा क्योंकि genus always start with a capital letter but the species or the specific term it has to start with a small letter lower case alphabet में ही उसको लिखा जाएगा कलि यह इनके distribution के बारे में जानाएगा तो domestic pgn जो है it includes around 1000 different breed species एक ही है breed अलग-अलग है एक हजार से अधिक breed है ना ध्यान दीजिए बच्चे escaped domestic pigians have increased the populations of feral pigians feral pigians याने की जो आवारा कब उतर घुनते हैं ठीक है ना तो domestic pigian escape कर गए कुछ domestic pigian भाग गए क्योंकि देखिए जैसे हम लोगों में एक tendency होती है कि हम जीवों को बंदी बना करके रखते हैं कुछ लोगों में एक जीवों के प्रती थोड़ी सी सम्वेदना होती है और वो खोल देते हैं इन परिंदों को आजाद कर देते हैं तो ऐसे ही अहां पर ये खुब अच्छे से ग्रो करते हैं और सेमी ओपन सेमी ओपन एंवारेंटमेंट तो मतलब क्या है कि थोड़ा सा पॉरेस्टिक टाइप का एरिया भी हो सकता है या इनसानों की बस्ती जो सेमी ओपन कह सकते हैं बिल्डिंग्स के बीच में इस तरह के इलाकों मे भी ये बहुत जादा ख्रोकर तो ये वाइल कंडिशन में कहां पाए जाते थे औरिजिनली फाउंट वाइल इन यॉरॉप यॉरॉप में देखे जाते थे नौर्थ अप्रीटा में देखे जाते थे और वेस्टर्ण एशिया ध्यान दीजिए हमारे देश में जब मुगल स देशों से कबूतर लाए गए थे नहीं है लेकिन इसने ऐसा इस्टैब्लिश किया आपने आपको कबूतर दिखी जाता और कबूतरों को दाना खिलाने वाले लोग भी दिख जाते हैं इसी वज़े से इनकी तादात खूँ फ्लरिश कर रही है पड़ रही है तो पीजिन्स आपको कबूतर दिखेंगे एक स्टो बीस मिलियन याने की कुल मिलाके एक मिलियन का मतलब होता है दस लाख याने की बारा सो लाख कबूतर सारी दुनिया में है अब इसको आप कैल्कूलेट करते रही है कितने कबूतर दुनिया में है पाकि इसका कोई लेना देना नहीं है इस सेशन के साथ तेक है इस सेशन का मकसद यही है कि आपको याद रहे कबूतर का वैग्यानिक ने कॉलंब अधनान अभी शेख अधनान तो भई अभी अभी आए हैं शायद और बहुत से हाई भेज़े हैं अधनान ओमकार गुड मॉर्निंग नंद किशोर और भी बहुत सारे बच्चे आ चुके हैं सेशन में चलिए बच्चों तो आगे बढ़ते तो पहला हमने देखा आज का जो मा तो आप यह जरूर लिखिएगा कॉमेंट में जरूर हमें बताइएगा कि वेदर यू वांट टू कंटिनू इन दिस सीरीज और नॉट क्योंकि अभी भी बहुत से साइंटिफिक नेम्स हमने डिस्कस करने तारे के सारे सारे भी तक हुए नहीं है तो आज तो आज तो आज तो कॉलंबा लिविया हो गया अगला पड़ाव हमारा बर्मुडा ग्रास तो बर्मुडा ग्रास जिसको दूग ग्रास भी कहते हैं दुर्वा कहते हैं गाए इसको खाती है इसकी रिलीजियस वैलूस भी है हिंदू रिलीजियन में दूग को बड़ा ही शुब माना जाता ह और बच्चो नैचुरोपैथी में ये एक बहुत पोटेंट मेडिसीन है नैचुरोपैथी में सबसे बड़ी हाँ मेडिसीन है साइनोडॉन टैक्टिलॉन किस काम या लिए इसका प्रमुक का रिखता है नैचुरोपैथी में वो ब्लीडिंग को रोकने में काम आता है कहीं प क्या कर सकते हैं आप इस graz को जो हमारी दूब ग्रास है इसको रगड करके थोड़ी सी हाथ मे लेकर क्या आप रगड सकते हैं रगडेंगे तो जूस को अगर bleeding area में डाल दिया जाए bleeding वही के वही रुप जाती है तो इस तो प्लीटिंग को रोकने की बहुत बड़ी हदवा है इसको बर्मुडा ग्रास भी कहते हैं इसको साइनोडॉन डेक्टिलॉन भी कहते हैं और गाये के लिए ये बहुत कामकी होती है कि इसी बात है कोई भी मवेशी जो है हमारे जानवर जो चारा चड़ते हैं वो सबसे जादा पसंद करते हैं साइनोडॉन डेक्टिलॉन को हरी हरी दूप ग्रास लेकिन ध्यान रहे इस दूप ग्रास के निउट्रिटिव वैल्यू बहुत जादा नहीं इसलिए इसलिए जो यानि की डेरी फार्म्स गैरा मेंटेन करते हैं लोग वो गाए को खास खिलाने के अलावा सप्लीमेंट्स भी देते हैं फूट सप्लीमेंट्स का भी दिया जाना आवश्य की वोगा है ना तो साइनोडॉन डेक्टिलॉन अगें हैं रिटेंड फार्म में अगर आप तभी ग्रास के बारे में, सबसे हार्डी ग्रास है ये, है तो बड़ा हर्वेशियस लेकिन बहुत ज्यादा रेजिस्टेंट है, ग्रेजिंग को और टॉलरेंट है, इसके उपर लॉन में देखिए धास लगी हुई, आप चल करके जाएं, धास को कुछ नहीं होता, लेकिन दूसरे कोई प्लांट होंगे, पौधे होंगे, कोई भी पौधा हो, उसके उपर से अगर आप दिन में दो बार, तीन बार चल लेंगे, तो वो पौधा फिर ग्रो नहीं कर सकता, लेकिन घास को कोई फरक नहीं होता, टेक है, बर्मुडा ग्रास या साइनोडॉन डेक्टिलॉन इस इस फारी दुनिया में इसको लौन ग्रास के नाम से भी जाना जाता है, और इसको लगाया जाता है, इस हाईली तो ड्रॉट, सुखे में भी काफी टॉलरेंट है, एड हेवी ग्रेजिंग, काफी चीव अगर इसकी घास को चड़ते भी हैं, तब भी यह अपने आपको टॉ लेकिन कई देशों में ये खुद एक वीड है, दूसरे क्रॉप प्लांट को नहीं ग्रोकरने देता है। इसी कॉमन ग्रास ने इतना ज़्यादा पैला उने लिया है कि वो अग्री कल्चरल क्रॉप के साथ कंपीट करता है। अगला साइन्टिफिक नेम चक्ट बिल्ड प्लाटिपस देखिए बच्चे इस इस प्लाटिपस नामक जीव को ढंगजे देखिए। इसकी जो आगे बिल बनी हुई है याने कि सो कॉल्ड वो बतक की सी चोंच जो लगी हुई है तो चोंच तो हमेशा बर्ड्स वगएरा में पाई जाती है। और इसकी चोच काफी ब्रॉड है प्रॉपर मतलब एक तरह की बतक की जैसे ही लगती है थोड़ी चोड़ी जरूर है। लेकिन कोई आपसे कहे कि यह एक मैमल है तो क्या आपको भरोसा होगा। और एक चीज़ जान करके तो और हैरान हो जाएंगे कि यह है तो मैमल लेकिन यंग को वर्त नहीं देता अंडे देता, आचा मिल्क भी फ्रोड्यूस करता है इतमे फीमेल मिल्क अब हैस तो मैमल हे इर है बड़ी लेकिन एक लेइन मिल्मठ है ख्लीट घल्ली मैमल है, ढ़् साइंटिफिक नेम और नितो रिंकस एना टिनस सारे बच्चे इसको अच्छे से देख लें और इसके बारे में जानकारी आगे हम देने जा रहे हैं ठीक है फ्यूचर डॉक्टर मिस चाक अधनान क्यूट और कौन कोन आ गया है रोहित आ चुके हैं फ्रॉम हरियाना हेलो बच्चे अंकित चक्ती ने जोइन कर लिया है तनू आ चुके हैं और भी बहुत सारे बच्चे और बच्चों लाइक करना मत भूलिए तैशन को लाइक करना आपकी जिम्मेदा तो डक्ट बिल्ड प्लाटीपस इसको गवर ते देखिए इस जीव को ऐसा अनुखा जीव है और अच्छा तैयराख्ति प्सक्ति पानी में रहना अधिक पसंद है ज्यादा स्क्राथ डक्ट बिल्ड ब्लाटीपस और नीथो रिंकस नाम तो आपने सु important बात जैसे ही यह हम scientific name की फेहरिस्त complete करेंगे जो आज की list है इसके बाद एक unacademy quiz भी होगी plant kingdom और animal kingdom के उपर क्योंकि जब हम organic नामों की चर्चा करते हैं scientific names के बारे में जानते हैं तो हम जादा तर plant kingdom और animal kingdom के members को ही ले करके discussion करते हैं तो एक quiz होगी 20 MCQs करेंगे आपके साथ plant kingdom, animal kingdom के उपर unacademy learning app पर ठीक है now let us understand about this duck-built platyx it is a semi-aquatic egg-laying mammal semi-aquatic मतलब पानी में भी रहना पसंद करता है बाहर भी रहना egg-laying mammal है and it is endemic to eastern Australia eastern Australia का नागरिक है वहाँ का endemic है including Tasmania, Tasmania भी एक छोटा सा टापू है उस्टेलिया के पास तो eastern Australia और टस्टेलिया इस से मिलते जूते जीवर New Zealand में भी पाए जाते हैं, उस्टेलिया में भी पाए जाते हैं लेकिन यह जो duck-built platybust है यह Australia और टस्टेलिया में पाए जाता है it is the sole living representative of its family याने की और निथो रिंकीडे फैमिली का यह इकलौता मेंबर है एक ही जीनस है ठीक है तो sole living representative of its family और निथो रिंकीडे and the genus और निथो रिंकस ठीक है तो a number of related species appear in the fossil record fossils में बहुत सारी species पाई जाते हैं इन से related जो है species आप कह सकते हैं यह एक तरह का living fossil ही है now together with four species of echidna यह duck-billed platypus ornithorhynchus इसके साथ-साथ echidna की चार species इसको मिला लिया जाए तो five extend species of monotremes कहलाते हैं monotremes क्या है the only mammal that lay eggs instead of giving birth to young ones तेक है यह egg-laying mammals है monotremes तो monotremes में हैं पाँच चार हैं echidna की species एक है और neithorhynchus याने की duck-billed platypus now अब एक अनोखा जीए venus flower basket इसका नाम आपने सुना है tuplectella aspergillum one of the species बच्चो यह इतना खास species है कि Japan जैसे देश इसको as a gift use किया जाए और इस gift को किसको दिया जाता है newly married couples को दिया जाता है gift इस gift के पीछे का जो logic है वो क्या है वो समझती जा venus flower basket की बहुत ज्यादा कीमत है जापैन में समंदर से गोता कोर इसको लेकर के आते हैं और ये शादियों की बाजार में बड़ा शुमार है इसका याने की जैसे होता नहीं है कि आपके किसी ने party में गुलाया तो आप घूनते हैं क्या gift देना है क्या नहीं देना कुछ नहीं मिलता तो हम एक bouquet लेकर के चले जाते हैं flower bouquet लेकर के चले जाते हैं वही ले जाना मसंद करते हैं gift के लिए अब question ये है जबैन में ये सबसे शुब गिफ्ट माना जाता है married couples के लिए ध्यान लिए आपको इस sponge के अंदर एक जीव दिखाई दे रहा है बचो sponge के जो fibers हैं उन्होंने ऐसा network बना रखे इसके अंदर का वो जीव बाहर नहीं निकल से ये देख लिजिए एक तरह का एक चोटा सा shrimp है shrimp या लॉप्स्टर जो होते हैं अर्थ्रोकोडा है और ये चोटा सा अर्थ्रोकोडा इसके अंदर ही रहेगा सारी जिन्दगी इसके अंदर रहेगा और आपको एक चीज और जानकर कहरानी होगी कि ये हमेशा pair में रहता है male और female दोनों श्रिम्प साथ साथ रहते हैं और सारी जिंदगी साथ साथ रहते है यही वो logic है जिसके लिए जैपान के लोग इसको बड़ा शुब मानते है और married couples को दिया जाता है ये as a gift लेकि जाहिर सी बात है पानी से बाहर निकाल लिया तो इसके अंदर का श्रिम्प भी मर जाएगा और ये Venus flower basket ये खुदी भी मर जाता है ये बड़ी अनुकी चीज़ है अब question है कि ये trap हुए कैसे ये trap हुए कैसे इसके अंदर कैसे पहुँझ गया और जिन्दगी भर एक जेल में क्यों बंद है तो बचों ये एक तरह का symbiotic relationship है जब ये छोटे form में रहते हैं इन श्रिम्प के एक वगेरा जो होते हैं वो किसी ना किसी larva या एक जा करके छोटे छोटे पोर के तुरू ये venus flower basket में अंटर कर जाते हैं जब size इनका बड़ा हो जाता है तो वो निकल नहीं पाते हैं ये venus flower basket हमारी जो modern industry है इससे भी ज़्यादा advanced है कैसे advanced है चलिए इसके fiber के बारे में जानते हैं तो ये जो fibers हैं इसके glass fiber type की इसकी sponny होती है और glass को silica से glass बनाने में हमें heat करने की ज़रूरत होती है खास बात ये है कि ये heat नहीं करता silica को और glass like fiber बना देता है कैसी अनुखी बात है glass like fiber बनाता है without heating the silica वह glass क्या है silicon dioxide और हमने glass fiber के बारे में भी बढ़ा है glass fiber जो बच्चे थोड़ा सा technology में interest रखते है आपको जानकर कहरानी होगी कि glass की rod को अगर गरम करके एकदम से खीचा जाए तो वो fiber में तबदील हो जाता है और वो fiber तूटता नहीं है शीशे का fiber कहलाता है glass fiber कहलाता है हमारे aircraft की body में वो glass fiber use किया जा glass fiber, काच का fiber, सीशे का fiber तो इनकी भी body उसी सीशे के fiber की तरह बनी हुई है लेकिन कभी break नहीं होती है मैं आपको यह देखो process भी बता रहा हूँ किसी काच की rod को, glass की rod को बीच में से heat करिए और जब वो पिघलने से लगे, heat हो जाए उसको एक्तम से stretch की जिए आप उसको ध्यान जरूर रखें it should be underlined और it should be starting with a capital letter for the genus and starting with a small letter for the species इस चीज़ का आपको बखोवी ध्यान होना चाहिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं और इसकी खासियत के बारे में जानते हैं marine sponge है, found in deep waters of the pacific ocean प्रशांत महासागर प्रशांत महासागर जपान के आसपास जो समंदर है वो प्रशांत महासागर है और अमेरिका के west coast में भी प्रशांत महासागर ही पाया जाए ठीक है, यह glass sponge है as other glass sponges, they build their skeleton out of silica silica से बनाते हैं अपना skeleton which is of great interest in material science as they do not require heat to form their glass latices glass fiber या glass की जो latices बनाते हैं उसके लिए इनको heat की आवशकता नहीं पढ़ती which in some ways make their properties superior to manufactured fiber optics जो fiber optics हम use करते हैं telecommunication में उन fiber optics से ज्यादा advanced है यह समुदरी कीड़ा, एक समुदरी जीव समझ रहे हैं? now as other sponges, they feed by filtering sea water to capture plankton यह planktons को बकड़ करके अपने digestive vacuoles के अंदर planktons को digest करते हैं यह भी एक तरह का sponge ही है ठीक है? so this was the information about the sponge now pine tree, pinus rocks बर्गी हमारे country में पाया जाने वाला pine tree हिमाले की तलटी में पाया जाने वाला यह चीर का पेड़ भी कहते हैं चीर, pine भी कहते हैं इसको चीर जिसको कहते हैं चीर, देवदार यह पेड़ जो है हमारे देश के हैं तो pinus rocks बर्गी जिम्नोस पर्म है, pine tree है नीडल लाइक लीफ हैं और इसकी नीडल लाइक लीफ जादा तर pointed होती है, पतली होती है, triangular होती है cross section में triangular होती है waxi cuticle होता है, resin ducts होते हैं लीफ के अंदर, pine की लीफ का cross section हम बहुत बार रखते हैं lab में और देखते हैं male and female कौन एक ही plant पे आते हैं साँजवाई बाद, finus rocks बर्गी let us understand it is a large tree reaching 30 to 50 meter 30 से 50 meter यानि की 90 से लेकर के 1500 feet तक की उचाई को पहुच सकता है trunk का diameter इसमें 2 से 3 meter का होगा है 2 से 3 meter यानि की trunk का diameter diameter की बाद की circumference की बाद की बाद नहीं होड़ी ट्रंक की जो चोड़ाई है अब आप सोच की ये 3 meter का मतलब होगा करीब 9 से 10 feet 10 feet का diameter है यानि की पेड़ की चोड़ाई 10 feet की है चोटा मोटा पेड़ नहीं हुआ एक इंसान की जो लंबाई होती है बहुत अच्छी height का इंसान हो तो 6 feet होगी ये 10 feet की चोड़ाई का पेड़ है और अगर पूरे circumference को देखें तो अब आप सोच सकते हैं कितना विशाल काईब रिक्ष बनता होगा ये Himalian areas में इसका bark red brown होता है thick होता है deeply fissured है at the base of the trunk याने वहाँ पर आपको cracks दिखाई देते हैं बहुत गहरे cracks दिखाई देते हैं और उपर की तरफ thinner और flanky हो जाता है leaves are needle-like in fascicles of three तीन-तीन के उच्छों में grow करते हैं 20 से 35 cm लंबा याने कि करीब-करीब 12 से 13 इंच तक लंबे हो जाते है needles और yellow screen होते हैं ये कई बार जंगल में नीचे carpet सा बिछा देते हैं इनकी पत्तियां जब गिरती हैं तो carpet सा बन जाता है और ये दूसरे पेड़ों को grow नहीं करने देते हैं इसी की वज़े से gymnoscom की ही प्रजाती उन forest में grow करती है और बहुत ज़ादा जानिया या कोई छोटे मोटे herbaceous या लता यूट नहीं grow कर पाते हैं तिर्फ इसी वज़े से क्योंकि इसकी पत्तियां जमीन में एक unfavorable condition मैंने आपको class 12 की ecology में organism and population में पढ़ाया है deciduous forest के बारे में पढ़ाया हुआ temperate forest temperate deciduous forest जहां पर जो grow करते हैं gymnospom उनकी पत्तियां गिरती हैं और कुछ तरह की acids बनाती है जंगल के फ्लोर पर जिसकी वज़े से वो completely degrade नहीं होते very quickly है ना तो ये भी समझ लीजे ये उसी प्रजाती का पेड़ है काली सिर्फ difference इतना है ये हमारी country में पाया जाता है ये हमारे देश का है now comes the silk moth bombax mori bombax mori ध्यान रखेगा silk moth silk moth cocoon बनाता है तो जो larva है वो cocoon बनाता है और वहीं से silk का production होता है mulberry शैतूत के पेड़ों में इसकी जो है पूरी के पूरी colonies बसती है आप समझ लीजिए cocoon बहुत सारे cocoon दिखाई दे जाते है mulberry tree के उपर तो mulberry के साथ इसका बड़ा पुराना नाता है तो silk worm is a larva or caterpillar of a silk moth silk worm in larva है ये caterpillar it is an economically important insect and it is the primary producer of silk तो सबसे अधिक producer यही है silk का इसका preferred food है white mulberry leaves morris alba हलाकि ये कई mulberry शैतूत की प्रजातियों पर ब्रो कर जाते हैं लेकिन morris alba शफेद शफेद शैतूत जो है जो चाइना में mainly पाया जाता है वैसे तो हमारी country में भी आज की date में इसका cultivation है domestic silk moths are closely dependent on human for reproduction as a result of millennia of selective breeding बहुत वर्ट से रेशम की खेती हो रही है तो इसकी वज़े से जो wild moth हैं उनके पास उतना बड़िहा quality का रेशम नहीं पाया जाता है ये वाला मौत इंसानों की ही देख रेक में breeding करता है commercial variety of silk जो प्रूडूश होगी और बहुत superior variety of silk पाई जाती है इसके द्वारा जिसको बेल कहते हैं एजल मार्मिलॉस ठीक है इसको एक और बेल आता है इसी से मिलता जोलता है लिमोनिया ऐसीडिसिमा उसके साथ confused नहीं होना है वो होता है खटा यह होता है मीठा good apple, agel marmalos, amphi sacra type of fruit पर भी हमने चर्चा करी थी that is good apple या बेल जिसको कहते हैं इसकी पत्तियां शिव जी को अर्पित की जाती है बिल वो पत्त्र कहते हैं उनको इनकी तीन पत्तियां शिव जी के तीन नेत्र के साथ compare की जाती है और यह बड़ा ही important plant है लिवर के लिए बहु पाइदा मिलता है तो इस वुडपल और agel marmalos चलिए आगे बढ़ते हैं इस नेटिव तो अक्रॉस इंडिन सब कॉंटिनेंट इन साथ इस्ट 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 रूटिवेटेड थूआउट स्री लंका, तमिलनाडू, थाइलेंड, मलेशिया यह देख इसका नेटिव है, हाइलेंड, मलेशिया, तमिलनाडू, श्री लंका याने की दच्छिल भारत में भी पाया जाता है, हमारे कंट्री के बाहर भी पाया जाता है, इसका altitude, कितनी height तक यह ग्रो कर सकता है, तो 1200 मीटर तक की उचाई में यह पाया जाता है, तीरो याने की समंत के तल से, sea level से लेकर के 1200 मीटर तक की उचाई में पाया जाता है, फित मीन annual rainfall of just 57-200 cm, 57-200 cm जाने की less than moderate rain कहेंगे, 200 cm से कम rain है अगर annual, तो वो less than moderate है, तो drier condition में ग्रो कर जाता है, ठीक है, it is able to grow in places, other trees cannot grow, यह ऐसी ऐसी जगों पर भी ग्रो कर जाता है, जहां बाकी पेड ग्र ग्रो नहीं कर पाता है, ठीक है, कई तरह के soil conditions में ग्रो कर जाता है, देखे, pH range कहां से कहां तक में ग्रो कर जाता है, 5 to 10, याने कि acidic pH से alkaline pH तक यह ग्रो कर जाता है, pH 5 काफी acidic है और 10 alkaline है, तो acidic से alkaline area में ग्रो कर जाता है, tolerant to water logging, अगर जल का भराव हो जाए, इसके root के पा dry season to give, इसमें फल आने से पहले dry season होना जा, यानिक जैसे सर्वियों का time है, इसके बाद इसमें fruit आ, minus 7 से 48 degree Celsius तक के temperature को यह tolerate करता है, बहुत बड़ी बात है बच्चे, इतना high, मतलब इतना wide range of temperature, minus 7, जहां पर बर्फ जम जाए, बाकी सारे पेड कम तोड़ देते हैं, यह जि स्फैगनम की species, जो Pete Moss के नाम से जाना जाता है, हीरोस्कोपिक है, काफी water retain करता है, इसको plant वगेरा ट्रांसपोर्ट करने में, flower ट्रांसपोर्ट करने में use किया जाता है, आपको एक जानकर के हरानी होगी एक बार जानकर के, इस सारे दुनिया में भारत एक ऐसा तेश है, ज चाहे वो marigold हो, चाहे वो roses हो, चाहे वो tulip हो, और हमारे देश में फूलों की खेती काफी अच्छी तादात में होती है, कई इलाकों में होती है, और specifically flower की ही खेती, ठीक है, तो हवाई जहाद से, दुनिया के अलग-अलग मुल्कों में flower भेज जाते हैं हमारे देश के, रजनी गंदा बड़ा famous है मारे निकल रहीगा, तो रजनी गंदा हो गया, rose की tweak हो गई, और भी बहुत तरह के flower जैसे की geranium वगएरा हो गया, यह भेजे जाते हैं, तो अब इन plant को जब भेजा जाता है, इन flower को, तो chances रहता है कि यह सूख जाते हैं, तो स्फैग्नम के साथ ह पैक करके इसके cut portion को भेजा जाता है, क्योंकि स्फैग्नम एक moss है, peat moss है, and it is hygroscopic, it can absorb a lot of moisture, ठीक है, स्फैग्नम का नाम आपने सुना है, bryophytes, चालिए, आगे बढ़ते हैं, स्फैग्नम is a genus of approximately 380 accepted species of mosses, commonly known as peat moss, 308 species, under the right condition, peat can accumulate to a depth of many meter, यह peat क्या है, यह काले कलर का एक structure होता है, जो इसी स्फैग्नम प्लांट के, प्लांट पार्ड के सूखने की वज़े से होता है, एक बड़ी important story मैं आपको इसी peat moss के साथ share करने जा रहा है, तो different species of sphagnum has different tolerant limit for different pH है, तो peat land में कई तरह की species हो सकती है, soil conditioner भी माना जाता है, increase करता है minty की capacity to hold water and nutrient, चलिए इस peat moss के बारे में एक कहानी बता देता हूं, यह वैसे तो peat moss हमारे देश का है, खासियानम, घारो खासी जैंदिया हिल्स, जो हमारे eastern इंडिया में हैं, मेगाल असाम के असपास पाई जाती है, वहां का यह native है, sphagnum khashianum, टेक है, वैसे यह sphagnum, य बहुत जादा अच्छे से और luxuriantly grow करता है, sphagnum khashianum, हुआ यूं कि यूरोप में, किसी गाओं में, यूरोप के किसी देश में, एक छोटे से गाओं में, एक gentleman घर से निकले, पहाडों की तलहटी में वो गाओं था, खाटी में था, और असपास कहीं कोई खतरनाक खाटी नहीं थी, इतना जादा कोई गहरी खाई नहीं थी, कुछ भी नहीं खाया ऐसा, unusual, को घर से निकले, और फिर लोटे ही नहीं, उनकी वाइक पनिशान नहीं, कहां गये, उन्होंने इदर उदर हर तरफ ढूंडा, वो मिले नहीं, पुलीस में रिपोर्ट लिखाई गी, पु कुछ टाइम बीता? 5 साल, 10 साल, 15 साल, 20 साल, 25 साल, 30 साल बीत गए, 35 साल बीत गए, 40 साल बीत गए, 45 साल हो गए, 50 साल हो गए, 70 साल के बाद, 70 साल के बाद, उस गाउं में कहीं पर पीट का बॉग था, बॉग बोलते हैं, दल्दली छेतर वहाँ पर पीट मॉस बन जाता है, यूरोप में सर्दियां पड़ती तो वहां के लोग पीट को निकालते हैं और उसको बर्न करते हैं ताकि इसकी कैलोरिफिक वैलू भी काफी अच्छी होती है तो 70 साल के बाद जब पीट मौस के इलाके में वहां पर उदाई हो रही थी तो उन जेंटलमेन की बॉड़ी मिल ग कि 70 साल के बाद भी उनकी वाइफ जिन्दा थी काफी ज़्यादा एजिट हो गई थी तो उनको बुलाया गया कि भई आपके हस्बेंट है कहीं ये वो तो नहीं अब 70 साल के बाद कौन पहचानता है कि ग्रेट ग्रेंड फादर कैसे दिखते रहे होंगे किसी ने फोटो में थी कि जब अलविदा कहने का वक्त था रोई विर्कुल भी नहीं मुस्कुराते हुए एक चीज़ तो बहीं कहते मैं तो बुड़े होगे आप तो वैसे के वैसे ही है अब यह अनुखा काम हुआ कैसे टोड़ी के साथ एक बड़ा इंपॉर्टेंट मैसेज है उसको ध् गिर जाते हैं तो वहां पर कोई माइक्रोब नहीं बहुंच सकता इसी की वज़े से वो बॉड़ी प्रिजर्ब थी तो कहने का मतलब है कि एंटी माइक्रोबियल प्रापर्टी भी प्रेजिंट है जाने कि इसको अगर यूज किया जाए कट पार्ट आफ प्लांट को ट्रा चलिए आगे बढ़ते हैं तो पीट मॉस के एक एक्जाम पपढ़ लिया हमने है ना सॉयल कंडिशनर के रूप में यूज किया जा सकता है स्वैगनम को और वाटर होल्डिंग के पासिटी का फिच नाउ लिवर वाट मरकेंशिया पॉलीमॉर्फा यह मोस्ट इंपोर्टन लिवर वाट है बच्छों यह भी एक ब्रायोफाइटा है लिवर वाट प्रिमिटिव ब्रायोफाइटेस की श्रेणी में आते हैं प्रिमिटिव ब्रायोफाइटेस क्यों कहे जाते हैं क्योंकि यह सबसे पहले इवाल्व हुए और यह लिवर की तरह कुछ-कुछ करके ब्रांच दो पार्ट में ब्रेक हो जाती है मरकैंशिया पॉली मॉर्फा ध्यान से देखिए मरकैंशिया पॉली मॉर्फा ठीक है चलिए इसके बारे में जानकारी लेते हैं Now, Mercantia Polymorph, sometimes known as Common Liverwort और Umbrella Liverwort इसको Umbrella Liverwort इसलिए भी कहा जाता है कि इसमें जब Anthridium और Archegonium आता है तो एक छटरी नुमा स्ट्रक्चर को प्रोड्यूस करते हैं Anthridium 4 या Archegonium 4 जो की Umbrella जैसा दिखता है इस वज़े से इसको Umbrella Liverwort भी कहा जाता है, यह एक बड़ा Liverwort है, Worldwide Distribution है और इसकी कई सबस्पीशिस हैं, डावेशियस होता है, मेल और फीमेल प्लांट अलग-अलग होते हैं लंग एलिमेंट के साथ इसको जोड़ा जाता है पुराने टाइन से इसकी जो डिजाइन है वो एनिमल के लिवर से मिलती जुलती है, तो लिवर के लिए यह बड़ा एफेक्टिवली काम करता होगा ऐसा माना जाता है, लेक है, मरकेंशिया पॉलीमोर्फा, आगे बढ़ते हैं, एक और देखते हैं, सी स्पार्कल, नॉक्तिलुका, सिंटिलांस नॉक्टी लुका इसके अंदर एक इंजाइम होता है लूसीफरेज लूसीफरेज और लूसीफरिन दो केमिकल में कनवर्जन होता है एक दूसरे के साथ ब्रेक होते हैं तब जब वाटर को छेड़ा जाता है जैसे वेव आकर के लहरे आकर के ब्रेक हो रही है तब या किसी ने पैर रख दिया तब इनके अंदर कुछ केमिकल्स का एक्सचेंज होता है नॉक्टी लुका के अंदर जिसकी वज़े से ये अनुखा ग्लो आता है इसको सी स्पार्कल भी कहते हैं नॉक्टी लुका सिंटिलाइब चलिए इसके बारे में जान लेते हैं तो इडिस अ फ्री लिविंग मेराइन ज्वेलिंग स्पीशिस ऑफ डाइनो फ्लाजलेट जिसमें बायो लुमिनिसेंस है और बायो लुमिनिसेंस प्रोड्यूस होता है साइटोप्लाजम के अंदर इस प्रोटिस्ट के बायो लुसीफरिन लुसीफरेज रियाक्शन लुसीफरिन लुसीफरेज रियाक्शन होता है इन थाउजंड स्पेशली शेपेड आर्गनल्स काल सिंटिलाउंस बहुत सारे सिंटिलाउंस होते हैं उनमें luciferin, luciferase reaction होता है और ये जो glow होता है ये बड़ा भूतिया से लगता है ghostly glow लगता है ये ghost या fire of sea के नाम से भी जाना जाता है इस लोगो ये बात करते हैं Asterious Rubens याने की starfish के बारे में तब से अनोका जीव exclusively मराएं कई बार ये starfish पानी के बाहर आ जाता है तब इसके लिए बड़ी दिक्कत हो जाती क्योंकि ये crawl करके पानी में नहीं पहुँच पाता करी बार ये कहे तो वहीं इसकी death हो जाती है सूख सजाता है ये देख लिए ये बड़ी परेशानी में है ये starfish पड़ी मशक्कत कर रहा है यहां से निकलने का तो अगर कोई इंसान आ गया उसको दया आ गई तो उसको उठा करके पानी में डाल देगा या फिर ये वेट करेगा लहरों का अगर कुछ वक्ट तक लहर आ गई तो ये उस लहर के साथ बैह करके चला जाएगा नहीं तो फिर तो फुछ होई नहीं सकता तो Asterious, Rubens याने की starfish चलिए इसके बारे में भी जानकारी लेते हैं Common starfish, Asteridia family को बिलॉंग करता है 5 arms होते हैं जोकि 10 से 30 cm across होते हैं आप किसी किसी में 52 cm तक भी हो सकते हैं across White spines होती है running around the aboral याने की upper surface of the arm with low soft mound called papula on either side देख लिए इसके body के उपर छोटे-छोटे उभार से बने हुए हैं जिनको papula कहते हैं ये exclusively marine है याने कि समंदर में पाया जाने वाला समंदरी पानी में पाया जाने वाला जीव है star fish अंजी ये फिकस कैरिका फिकस रिजियोसा का नाम आपने सुना हुआ है people का व्रिक्ष्ष फिकस बेंगलन सिस का नाम सुना हुआ है बैनियन बर्गत का वरिक्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् पार्केट में मिलने वाले ड्राइफ्रूट्स की श्रेडी में आता है, पॉर्टनिकली ये एक अलग ताइप का फ्रूट है, साइकोनस, आपने पढ़ा है, साइकोनस, सोरोसिस इस ताइप के फ्रूट्स के बारे में, जो पुरा का पुरा हाईपैन्थोडियम से बन गया है, जाना कि इनफ्लॉरसंस से बना हुआ ये एक फ्रूट है, पुरा का पुरा इनफ्लॉरसंस, हाइपैन्थोडियम इनफ्लॉरसंस इस फ्रूट को बनाता है, तेक है, अंजीर के नाम से ये जाना जाता है, इसमें छोटे-छोटे कीडे होते हैं, अब बचों, ये अंजीर त तो इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए अंजीर फिकस कैनिका आगे बढ़ते हैं It is an Asian species of flowering plant in the mulberry family, common fig है and it is the source of fruit also called fig which is an important crop in those areas where it grows commercial Mediterranean or Western Asia का native है अंजीर अगें मुगल्स जो हैं अपने साथ देश में आये थे हमारे भारत में क्योंकि Western Asia में पर्शिया वगेरा country में पाया जाता है It has been sought out and cultivated since ancient times Egypt में इसकी खेती होती भी बहुत बहुत पहले और आज की date में इसको fruit plant के रूप में भी लगाया जाता है और ornamental fruit plant के रूप में भी लगाया जाता है बात करते हैं मधू का लॉंगी फोलिया की जिसको महुआ के नाम से भी जाना जाता है हमारे North India में इसकी पैदावार बहुत अधिक होती है और ऐसा मानते हैं कि इसमें fruit और flower आने शुरू करते हैं बड़े late में कई साल के बाद इसमें fruit और flower आते हैं मधू का लॉंगी फोलिया इसके जो flowers होते हैं वो leather होते हैं उनमें sugar ही एक तरह का juice होता है जिसको ferment करके alcohol का भी production किया जाता है तो सारे बच्चे जो North India के हैं वो ज़रूर जानते होंगे महुआ के बारे में राइक, शांतनू, अक्ष, राहत इसके लावा कि मायरा, सपना बहुत से बच्चे जुड़ चुके हैं और बच्चों लाइख भी करें सेशन को, भई आभी के लिए सेशन है इसके बाद quiz भी करेंगे इस question करेंगे अभी क्या भी अभी बटता है मारे पास तो महुआ याने कि मधू का लॉंगी फोलिया इस अन इंडियन ट्रॉपिकल ट्री फाउंड लाज़ी इन सेंट्रल और नॉर्थ इंडियन प्लेंस अन फॉरेस्ट कॉमनली नोन अस महुआ इस फास्ट ग्रोइंग ट्री अप्रॉक्सिमेटली 20 मीटर याने कि 60 फीट की उचाई तक पहुंचता है एवर ग्रीन और सेमी एवर ग्रीन फोलियेज होता है सैपोटेसी फैमिली को बिलॉंग करता है सैपोटेसी फैमिली याने कि चीकू की फैमिली को बिलॉंग करता है चीकू या खिर्नी, खिर्नी का भी नाम आपने सुना होगा, मनिलकारा हिकसेंडरा, और चीकू है मनिलकारा सपोटा, वही सपोटेसी फैमिली को ये बिलॉंग करता है, ठीक है, इसके पैट को, इसके सीड में, जो स्टोनी सा सीड होता है, वहां से फैट्स निकलते हैं, उनको सोप ये डिटर्जेंट में यूज किया जाता है, मार्जरीन बनाने में यूज किया जाता है, और जलाने के भी काम में यूज किया जाता है हमारे देश में, बात करते हैं कौाला बियर, फैस्को लाक्टस सिनेरियस, जिसको हम कौाला बियर के नाम से भी जानते हैं, फैस्को लाक्टस सिनेरियस, ये बड़ा ही आलसी प्रजाती का भालू है, पैसे भालू तो ये क्या ही है, जबर्दस्ती हम इसको बियर कहते हैं, लेकि ये बियर है न शाका हारी किया? ये सिर्फ यूकेलिप्टस पत्ती हारी है, मतलब अगर इसको strictly speaking इसका उचित नामकरन रिया जाये, तो ये यूकेलिप्टस हारी है, शाका हारी और मांसा हारी की तो बाती ना करें, यूकेलिप्टस की पत्तियां खाकर के ये जिंदा रहता है क्वाला बियर के नाम से जाना जाता मरसुपिया है जैसे कैंगरू मरसुपिया है नग लिए है विद्वा कि निए बड़ा ही Qffe दिखने वाला जीब बड़ा ही शंत प्रवितीका होता है अब आक बड़ा जो होता है आपको अब एक बड़ी इंप्वर्टन बात बता्कustर आर तकह City ने कि आप गए तो जब forest के इलाके से भी आजकल तो humans ने forest के अंदर से भी highways बना दी है हमने तो कहीं कोई जगे छोड़ी नहीं है तो forest के अंदर से highway बने हुए जब उन highway से आप गज़रते हैं और आसपास quala region होता है तो वहां पर board लगे होते है कौाला जोन नो हॉर्ण प्लीज हॉर्ण ना बजाएं कौाला का इलाका है कौाला का छेतर है अच्छा माननीजी आपने हॉर्ण बजा ही दिया तो होगा क्या ताड़ी का अगर हॉर्ण बजा दिया तो 8-10 कौाला पेड़ करते गिर पढ़ेंगे क्योंकि उनके हार्ट अटेक हो जाएंगे कितने शोर में और हार्ट अटेक होगा है तो आप जिम्मेदार होंगे उन कौाला की death के लिए ठीक है तो चालान तो कटेगा अलग पेनाल्टी होगी अलग आपको दुख होगा अलग को अलग की population को decline करने में आपका योगदान होगा तो सारी दुनिया आप पर हसेगी यह बहुत complete समझदारी की बात है तो यह वहाँ पर और ना बजाये जाए यह देखिए कैसे तेजी के साथ पेड़े के ऊपर चड़ा ज कहते हैं जो बाम्स वगयरा में पढ़ता है पेन बाम्स में उसी से मिलती जलती चीज़े एक स्मेल होती है यूकलीट्टस की पत्यों में आपने देखा हूँ आस्ट्रेलिया से लाया गया था हमारे देश में और यूकलीट्टस का पेड़ वैसे तो काईट कामों में यह बाम्त की तरह का जो ऑइल है उसे एक तरह का हलका नशा होता है तो यह नशे में रहता है और सुस्त रहता है बीस घंटे करीब करीब सोता रहता है तो यूकलेक्टर के ऑईल में वो थोड़ा सा नशीला टाइप का होता है अर्बोरियल हर भी बोरस मरसुपिया नेटिब तो ऑस्ट्रेलिया अर्बोरियल याने की पेडों में रहने वाला बोडी लेंग इस की होती है शाट से पिचासी सेंटीमीटर और वेट होता है चार से फंदरा किलो लार्जली सिदेंटरी मतलब जादा मूव नहीं करते सिदें हो सकता है चौकलेड ब्राउन हो सकता है नॉर्थन चोटे होते हैं लाइटर होते हैं compared टू सदर्न ऑस्ट्रेलियन पॉला तो कभी उस्ट्रेलिया जाए तो कवाला के धर्षम जरूर करें हैं के लिए बच्चों रीशस मगई से मिल लेते हैं मैकका मुलेटा मैकका मुलेट रिशस मंकी देख लीजिए आपको देखते ही भाग गया देख लीजिए दोनों ने जो है हाथ पकड़े हों कहते हैं भागो भई बच्चे आ गए हैं हमारी पिसाथ नहीं है तो रिशस मंकी भागता हुआ नजर आ रहा है मक्यका मुलयाचा यह देख लीजिए और मुझे तो ऐसा लग रहा है यह आपको देख करके ही भाग रहा है आप सब बच्चों को देख करके ही यह दर के मारे भाग रहा है तेक है तो काफी चीज़ें आपको समझ में आ रही हैं वेरी गूट मक्यका मुलयाचा रिशस मंगी है रिशस मंगी हमारा रिष्टेदार है दूद का तेक है अचा कैसे कहेंगे कि रिष्टेदार है बच्चों हमारे ब्लड में जो आरेच फैक्टर पाया जाता है वो इसी का है इसमें जो पाया जाता फैक्टर इसमें सबसे पहले observe हुआ था इर्फान आ चुके है इर्फान बड़ा लेटाए अक्ष रिया मकैका मुलेटा के बारे में भी जानकारी लेते हैं तेक है रिशिस बंकी देख लिए डरके मारे भाग रहा डरके आगे जीते यह जानता यह बगा तो आप लोगों को देख करके डर के मारे यह बाग गया तेक है मकैका मर्की लगभग पूरी दुनिया में पाय जाता है और बहुत ज्यादा यानि की शरार्टी भी होते हैं और कई बार अग्रेसिव भी हो जाते हैं human settlement के आसपास यह खूब पाय जाते हैं इसको की खत्रह नहीं है किसी को कहने का मतलब है यह least threatened है इसकी तादात खूब है क्यों है इसकी tolerance है to a broad range of habitat कि काफी इलाकों में अपने आपको survive करा लेता है South Central South East Asia में रहता है widest geographic range है किसी भी human primate के हिसाब से Southern Asia Central Asia South East Asia में पाया जाता है ठीक है ये grassland में भी पाया जाता है arid or forested छोटे मोटे जंगलों में भी पाया जाता है human settlement के आसपास भी पाया जाता है in fact मेरी सोसाइटी में भी बहुत सारे बंदर है ठीक है मेरी सोसाइटी में भी ये मकैका मुलेटा तो भरे बढ़े ये प्रजाती का बंदर पूरा का पूरा भरा भरा है ठीक है अब बच्चों एक बड़ी important बाद आप सब को अगर ये session पसंद आ रहा है जो कि आज आठमी सिरीज है इस सिरीज का आठमा पार्ट है तो आगे भी इस सिरीज को continue रखा जाएगा तो मकैका मुलेटा को देख लिया आपने समझ गए अब चलिए बारी है हमारी unacademy quiz करने की plant kingdom और animal kingdom के उपर 20 questions हम करेंगे अभी के अभी तो मैं आपके साथ code share कर रहा हूँ जितने बच्चे session में है तुरंद के तुरंद लीजिए code और जुड़ जाएए plant kingdom और animal kingdom इस quiz बर exp point earn करने का बड़िया मौका आपको exp point से आप points में वो तबदिल हो जाते हैं और 10% तक का discount आपको मिलता है जब आप unacademy subscription कभी भी लें तो ये चीज़ देख लिए आपको इतनी पता नहीं थी मैंने आपको बता दी exp points को collect करिये और 10% extra discount आपको मिल जाता है तो ये बहुत जरूरी है so let's start 40 second का timer रख रहा हूँ और 20 MCQs plant kingdom and animal kingdom ठीक है code मैं आपके साथ share कर रहा हूँ जो नए बच्चे उनको process बता रहा हूँ कैसे जुड़ना है इस को इसके साथ एक और important बात है आज शाम तीन बजे मैं एक mega quiz ले रहा हूँ complete biology complete biology के उपर एक mega quiz है तो आप सब जरूर आएगा code है 480480543 480543 इस code के साथ सारे के सारे बच्चे जुड़ें 480543 इस code के साथ आप जुड़ना शुरू करिए 480543 480543 480543 बड़ी तेजी के साथ बच्चे जुड़ने शुरू हो गए है morning में quiz करने का अपना ही आनुन है plant kingdom और animal kingdom की उपर ये quiz जिसमें आपको मिलेंगे 20 MCUs अभी के अभी और leaderboard में अपना नाम दर्ज करें नए बच्चों को बता देता हूँ जो पहली बार session में आए हैं बच्चों follow this process मैं आपको process बता देता हूँ करना कैसे है इस quiz को तो सबसे पहले करेंगे कि आप you have to go to the play store play store पर जाईए सबसे पहले play store पर जाने के बाद unacademy learning app को करिए install unacademy learning app को करिए install after you are there on the play store unacademy learning app को install कर लीजी install जैसे ही कर लिया तो क्या करना है play store पर गए unacademy learning app को install करेंगे बहुत जल्दी हो जाता है 30-40 second के अंदर अंदर install हो जाएगा बहुत बढ़ी हाँ light app है और बहुत ही बहतरी नैप unacademy learning app को जैसे install कर लिया फिर नीट यूजी सिलेक्ट करें नीट यूजी सिलेक्ट करेंगे ऐसे drop down आएगा यह आपकी mobile screen पर ऐसे दिखेगा तो यह drop down आएगा drop down पर क्लिक करें नीट यूजी सिलेक्ट कर लीजिए क्योंकि बहुत सारी categories है आपकी जो category है वही सिलेक्ट करनी है फिर plus select कर लीजिए plus select करने के बाद अब यह देख लीजिए यह फिर आपकी mobile screen ऐसे दिखे this is how your mobile screen will look like और नीचे आप देखेंगे test का tab नीचे देखेंगे test का tab test के tab पर क्लिक करेंगे और जैसे test के tab पर क्लिक करेंगे तो फिर join quiz का यह option आजाएगा यह blue button आपकी mobile screen पर देखेंगा join quiz का यह blue button और तेजी के साथ बच्चे जुड़ रहे हैं जैसे ही 50 के करीब बच्चे हो जाते हैं इसको start कर देंगे 21 student already joined क्या बात है और code यूज़ करेंगे 480543 ठीक है code में बता देता हूँ 480543 543 मैं सिर्फ इंतजार कर रहा हूँ जैसे थोड़े से और बच्चे जुड़ जाते हैं मैं quiz को start कर दोगा क्योंकि बच्चों देखिए 10-20 बच्चों में कुई start करके कोई फायदा नहीं है आपका वो 10 के ही leaderboard में नाम आएगा आपको पता ही नहीं होगा कि आपने इसके साथ compete किया आप खुद ही अपने आपके ही राजा होगे टेक है 24 बच्चे जुड़ चुके है 480543 चलिए जब तक बाकी बच्चे जुड़ रहे हैं तब तक मैं अपने बाकी sessions के बारे मता देता हूँ और फिर quiz को start कर दूँगा after a minute टेक है बचों यह रहा हमारे special classes का schedule special classes आपको मिलती है सुबह 10 बजे कल सुबह 10 बजे आप मेरे special class देखिएगा और जरूर आईएगा कल सुबह 10 बजे आज 10 बजे हम लिए binomial nomenclature series रख लिए तो time तो होई था special classes भी जरूरी है आप उनको भी देखा करें YouTube पर life daily schedule है जो हमारा उसके हिसाब से मेरा time table है शाम 7 बजे आउ टेलिग्राम चैनल की बात करते हैं बचों टेलिग्राम चैनल को access करने के लिए सबसे पहले टेलिग्राम आप को install करें देन गो तो ब्राउजर और टाइप life daily.me forward slash chat और आप इस group के साथ जुड़ जाते हैं हैं यहां पर structured live classes वो भी country के best educators के द्वारा अब एक चीज़ ध्यान रहे हैं physics, chemistry, biology हम तीन ही नहीं पढ़ाते हैं बहुत से educator हैं आप उन सारे के सारे educators के batches के साथ जुड़ जाते हैं unacadaly subscription लेते ही सब के courses access कर सकते हैं इंडिया के सारे best educator आपको यहां पर इस platform पर बिल जाते हैं आप हमसे interact कर सकते हैं app में भी message छोड़ सकते हैं class के दौरान भी interact कर सकते हैं life or leaderboard जब भी quiz series start करी जाएगी तो उसमें आप अपने leaderboard में अपने आपको check कर सकते हैं life or test series analysis भी होता है और life doubt clearing session after every three lecture dedicated doubt cleaning sessions हमारे year long batches already running है इसके लवा मेरा एक और course चल रहा है complete biology course बारा बज़े से एक बज़े के बीच में everyday तो वो भी आपको जोईन करना आज भी है session करना क्या unacademy learning आपको install करिए play store पर जा करके plus select करिए need tog select करिए get subscription और फिर यह window यहां अपनी जरूरत के हिसाब से subscription चूज कर सकते हैं आप ठीक है देख लीजे subscription duration है 1 month, 3 month, 6 month, 12 month, 24 month अब 1 month और 3 month का subscription यह crash courses में आप यूज कर सकते हैं अभी के लिए जो बच्चे need 2020 aspirant है need 2020 के लिए 6 महीने से कुछ अधिक वक्त बचा हुआ है तो जिन बच्चों को need 2020 की तैयारी अब करनी है complete तो आप 6 महीने के भी subscription के साथ जोड़ सकते हैं और 12 month का subscription भी वो बच्चे ले सकते हैं जिनको आगे भी planning भैदेने की लेकिन ध्यान रहे जो बच्चे 9th या 11th में हैं उनके लिए जरूरी है कि detailed learning के लिए टीम के साथ जुड़ जाते हैं in fact इंडिया में जितनी भी best educators हैं उन सब की teams के साथ उन सब educators के साथ आप जुड़ते हैं इसी एक code के साथ यूज करे code प्रदीब लाइफ जोई बित अनकेड़ी subscription iconic subscription में कुछ extra feature है इस वज़े से price produce ही higher है extra features देख लीजिए आपको यहाँ पर मिलता है personal coach NEET UG workshop expert guidelines आपको मिले भी study planner और test analysis जैसे कुछ extra बहतर feature यहाँ पर मिलते हैं यह भी अच्छा now unacademy NEET चैनल को subscribe करें channel को subscribe करें bell icon को hit करें hash NEET like daily पर अपने social media platform पर भी share करें अब quiz time आ चुका है की बारी है चलते हैं quiz की तरफ now आगे बढ़ने से पहले NEET UG clear करिये with unacademy neat channel just neat neat voyage neat topper neat tell all our sister channel together let's crack it and for joining with unacademy subscription use code pradeep life आप मेरी guidance मेरे साथ अपनी منزل के सफर को तै करने में कामयाब होंगे code use करिये pradeep life और quiz का code 480543 480480543 इस code के साथ जुड़ जाईए तो काफी बच्चे जुड़ चुके हैं इस quiz के साथ 480543 गोड़ के साथ अब बारी है मैं countdown शुरू करता हूँ और जैसे थोड़े से और बच्चे हो गए start कर देंगे जो बच्चे यूट्यूब पर अभी भी session देख रहे हैं बच्चे अभी भी वक्त है आप जुर सकते हैं quiz के साथ अभी भी वक्त है क्योंकि मैं countdown शुरू करूंगा तो अगले 30 second में आपको unacademy app भी install हो जाएगा और need, ug और plus भी select कर लेंगे test tab पर भी click कर देंगे और join quiz पर click कर देंगे चलिए तो बारी है अब countdown की 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4 quickly जुड़ जाएए code use करिए 480, 5, 4, 3 4 हो जुका है 3, 2, and 1 मैं start कर रहा हूँ quiz जितने बच्चे अभी भी चाहें जूड़ सकते हैं क्योंकि 40 second का timer है कोई भी तक की बाद नहीं है you can still join the quiz 480, 5, 4, 3 और ध्यान रहे तो पहर 3 बजे आज आपको आना है mega quiz में complete biology के उपर quiz है 11th or 12th दोनोंके आपको के उपर वजमाश आएंगे that's all for now बच्चू इस सेंगी see you all again at